Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank YouTube channel पर। आज हम लोग डिस्कस करेंगे आपकी History of Jammu, ठीक है। History Of J&K हम लोग देख रहे थे, History Of Kashmir हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। उसके बाद हम लोगों ने एक सेशन किया था जिसमें हम लोगों ने Complete History Of Kashmir के ऊपर एमसीक्यूज डिस्कस करे थे, होल रिवीजन कर ली थी एमसीक्यूज के थ्रू। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे आपकी History Of Jammu, ठीक है। जम्मू की हिस्ट्री में आज हम लोग देखेंगे sources of Jammu history, Jammu history की, अ, सोर्सेज क्या थी आपकी, जैसे लिटरेसी सोर्सेज कौन कौन सी थी, आर्कियोलॉजिकल साइट्स कौन कौन सी थी आपके पास, उसके बाद जम्मू का ओरिजिन कैसे हुआ, जम्मू नाम कैसे पड़ा, उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज आई थी एंशिएंट में, मिडिवल में, मॉडर्न में। इतना, अ, लेंथी नहीं है, छोटा सा था तो एक ही लेक्चर में ये सभी चीजें हम लोग देखेंगे। Then prominent rulers देखने के बाद जितने भी इंपॉर्टेंट डायनेस्टीज थी, फिर हम लोग एक बार डिस्कस करेंगे सिख रूल को, जो हम लोग कश्मीर, अ, अ, हिस्ट्री में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे। यहाँ पे जम्मू में भी इनका थोड़ा सा पार्ट आता है, वो हम लोग देखने के बाद नेक्स्ट लेक्चर हम लोग डिस्कस करेंगे डोगरा डायनेस्टी का, ठीक है। डोगरा डायनेस्टी कैसे बनी, फिर कैसे हमारे Jammu and Kashmir जो है वो स्टेट में तब्दील हो गया, कैसे उसको फिर हम लोगों ने एक यूटी में बदला, पूरा का पूरा, अ, mind map के थ्रू हम लोग पूरी हिस्ट्री समझेंगे, ठीक है। तो चलो आओ स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, ठीक है भाई। तो भाई, अ, लेक्चर की PPTs plus daily, अ, current affair quiz आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएंगे, यहाँ पे आप लोग जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अ, लिंक दिया हुआ है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। बाकी ये हमारी social area, various मी-, अ, सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, यहाँ पे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। मन हो तो ज्वाइन कर लीजिएगा, ना हो तो आपकी मर्जी भाई, ठीक है। चलिए आए पहले देख लेते हैं भाई लोग हम लोग करने क्या वाले हैं, ठीक है। उसके बाद विस्तार में वन बाय वन समझेंगे। Sources of Jammu history, Jammu history की सोर्सेज देखेंगे, historical sources मेनली हमारे पास क्या आएंगे भाई, आर्कियोलॉजिकल साइट्स, ठीक है। आर्कियोलॉजिकल साइट्स जो है कितनी इंपॉर्टेंट है आपको पता ही है। उसके बाद हम लोग कुछ लिटरेरी सोर्सेज देखेंगे जम्मू की, जो हमारे पास बुक्स आ जाती हैं, जैसे बडशाह नामा था, रूलिंग फैमिली ऑफ, अ, लाहौर थी, बाकी वेरियस जो बुक्स थी हमारी, जो हमारे हिस्टोरियंस ने लिख रखी है, वो सारे के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। फिर हम लोग देखेंगे भाई हमारे जो, अ, जम्मू का ओरिजिन है वो कैसे हुआ, क्लियर। उसके बाद हम लोग देखेंगे भाई हमारे प्रोमिनेंट रूलर्स। ये हम लोग रूलर्स को पढ़ेंगे तीन तरह में। एक आएगा, आएगा अपने पास एंशिएंट में, ठीक है, ancient history. Then दूसरा आएगा आपके पास मिडेवल हिस्ट्री, ओके। थर्ड जो लास्ट फोर्थ वन आएगा, अ, नेक्स्ट वन आएगा वो आएगा अपने पास मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक है, मॉडर्न हिस्ट्री। मॉडर्न में हमारे पास एक तो आएगा सिख रूल, दूसरा आएगा डोगरा रूल, ठीक है। ये तो मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया। अब हम लोग सर एंशिएंट और मिडेवल में क्या-क्या देखने वाले हैं। एंशिएंट हिस्ट्री में आप, आपके पास आएगा अग्निगिर, ओके, Which one याद रखना है आपने ये Agnigir dynasty okay Agnigir dynasty one of the most important dynasties next आपके पास आ जाते हैं भाई पांडवाज ओके पांडवाज पांडवाज के बारे में हम लोग महाभारत पीरियड जब हम लोगों ने एंशिएंट हिस्ट्री ऑफ़ कश्मीर पढ़ी थी, वहाँ पे देख रखा है हमने, ठीक है? नेक्स्ट हमारे पास आएगी राजा बोध डायनेस्टी ओके राजा बोध डायनेस्टी देन हमारे पास आएगी उसके बाद Rai dynasty okay Rai dynasty उसके बाद हमारे पास आती है important one that is Dhar dynasty okay which one that is Dhar dynasty okay Dhar dynasty में भी काफ़ी सारे रूलर्स इंपॉर्टेंट थे, जैसे लास्ट उनका रूलर था वो थे Bajar Dhar okay one by one देखेंगे। ये हमारे हो जाएँगे एंशियंट हिस्ट्री में। नेक्स्ट हम लोग मिडिवल हिस्ट्री में किस किस को देखेंगे भाई? इंपॉर्टेंट डायनेस्टी हमारे पास एक ही है जो हमारे मिडिवल हिस्ट्री में आती है, वो आती है हमारे पास देव डायनेस्टी ओके याद रखना है आपने, देव डायनेस्टी इंपॉर्टेंट वन इसमें जो रूलर्स थे आई थिंक आपको 20 से ज़्यादा ही इसके प्रोमिनेंट रूलर्स थे आपके देव डायनेस्टी के, और इसमें से हम लोग कुछ सिलेक्टेड चुनिंदे ही प्रोमिनेंट रूलर्स देखेंगे जिनको एग्जामिनर आपकी एग्ज़ाम में पूछता है। क्लियर थोड़ा सा क्लियरिटी मिली, थोड़ा सा ब्लू प्रिंट मिला आपको कि इस लेक्चर में क्या होने वाला है, किस तरीके से होने वाला है, ठीक है? उसके बाद हम लोग लास्ट में आपका मॉडर्न हिस्ट्री को टच करते हुए सिख रूल के बारे में रिवीजन करेंगे फिर से, क्योंकि एक बार तो हम लोग कर चुके हैं, अच्छे से देखेंगे सिख रूल को। ये खत्म करने के बाद हम लोग कल वाले लेक्चर में जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे आपका डोगरा रूल कैसे फॉर्मेशन हुई हमारे जम्मू एंड कश्मीर की। देन एक और प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी थी जिसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, शेख मोहम्मद अब्दुल्ला। देन हमारी union territory of Jammu and Kashmir, कैसे ये सब हुआ, हर चीज हम लोग वन बाय वन देखेंगे। क्लियर है भाई? क्लियरिटी मिली? चलो अब आते हैं हमारे मेन मुद्दे पे। दैट इज़ पहले मैंने क्या बोला था आपको, हम लोग देखेंगे sources of Jammu history. Clear है? क्या देखेंगे? सोर्सेज ऑफ़ जम्मू हिस्ट्री। दो प्रकार की सोर्सेज थी, मैंने आपको बोला था। एक थी हमारे पास लिटरेसी सोर्सेज, दूसरी थी हमारे पास भाई कौन सी, आर्कियोलॉजिकल साइट्स ऑफ़ जम्मू। ठीक है, आर्कियोलॉजिकल साइट्स हमें कश्मीर में भी देखने को मिली थी, तो जम्मू में भी देखने को आपको मिलेंगे। पहले देख लेते हैं हमारी लिटरेसी सोर्सेज। ठीक है, मतलब कि बुक्स, जो इंपॉर्टेंट बुक्स थी वो कौन कौन सी थी आपकी हिस्ट्री ऑफ़ जम्मू जो हमें बताती है। तो इसमें आपके पास पहले आ जाती है भाई राजदर्शनी। क्लियर है, कौन सी है? राजदर्शनी। जो राजदर्शनी बुक है गणेश दास बदेरा, ओके, गणेश दास बदेरा जी ने लिखी है, ये इसके ऑथर हैं। और इसकी अगर मैं टाइमलाइन आपको बताऊं तो 1847, ओके, याद रखना है आपने ये Rajdarshani Ganesh दा, Das Vadera. Next one is Gulab Nama, Diwan Kripa Ram ji, okay, Diwan Kripa Ram ji. Next important one is Tarikh Dogra Desh, okay, Tarikh Dogra Desh, ये लिखी आपकी Narsingh Das Nargis, okay, Narsingh Das Nargis. तारीख राजगन ए जम्मू व कश्मीर ठाकुर कहू सिंह बाला राय, ओके, ठाकुर कहू सिंह बाला राय। तारीख Jammu that is Hashmatullah Khan, Hashmatullah Khan. तारीख Kishtwar that is Siyoji Dhar, Siyoji Dhar. तारीख अकवाम पुंछ, ओके, मोहम्मद दीन फारूक, मोहम्मद दीन फारूक, ठीक है। Rise and fall of Jammu kingdom, okay, तो that is doctor R S S Charak, ठीक है, doctor R S S Charak, okay. Lord of Hills G C Smith. ये कुछ क्या थी अपने पास इंपॉर्टेंट कौन सी बुक्स। अब दो तीन इंपॉर्टेंट और हैं, जैसे आपके पास है अष्टाध्यायी, ओके, अष्टाध्यायी, ये आपने याद रखना है भाई, अष्टाध्यायी, ओके, अष्टाध्यायी जो है ये आपकी किसने लिखी है, that is Panini, okay, Panini, ये इंपॉर्टेंट बुक है आपके पास, दो सात सौ बीसीई में लिखी गई थी, ठीक है, सात सौ बीसीई में लिखी गई थी, क्लियर है। ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जो आपको याद रखना है। ये आपके पास आपके गुलाबनामा है, ये मैंने आपको बता दिया। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट जो हिस्ट्री की बुक्स थी हमारे पास, जैसे अकबरनामा है, अबुल फाजल ने लिखा है, ये आपको पता ही है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है बडशाह नामा, अब्दुल हमीद लाहौरी जी ने लिखी हुई है। अब मेन इंपॉर्टेंट जो चीज है जो जम्मू हिस्ट्री में हमारे को बुक्स देखने को मिलती हैं, ये जो सारी की सारी बुक्स हैं आपकी लिटरेचर ऑफ वैदिक, संस्कृत, पाली और प्राकृतिक में, प्राकृतिक में लिखी हुई आपको देखने को मिलती है। इनको बाद में फर्दर ट्रांसलेट किया गया था, ठीक है। ये सभी चीजें आपको याद रखनी है भाई, ठीक। चलिए नेक्स्ट, चाइनीज जो पिलग्रिम आए थे ह्यून सॉन्ग आपको बताया था, इन्होंने इनकी भी जो ट्रेवल अकाउंट थी वहां से भी हमें काफी कुछ पता चला था। कल्हाना की राजतरंगिणी, उसमें भी आपको पुंछ, रजौरी, किश्तवाड़, बिलावर और भद्रवा की रिलेटेड चीजें देखने को मिली थी। गुलाब नामा जो अभी हम लोगों ने बात की थी जिसकी, ये बेसिकली पर्शियन में लिखी गई थी, बट इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था किसने, एस एस चारक जी के द्वारा, ठीक है, एस एस चारक जी के द्वारा, ठीक है भाई, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो मैंने आपको बोला था क्या चीज भाई, that is archaeological sites. ये इंपॉर्टेंट साइट्स हैं आपके पास, ठीक है। पहली जम्मू की आर्कियोलॉजिकल साइट इंपॉर्टेंट कौन सी थी भाई, that is Manda, okay, Manda important one याद रखना है। मांडा विलेज जो थी ये आपको 400 बीसीई में देखने को मिली थी, ठीक है, 400 बीसीई की देखने को मिली थी। ये जो साइट है आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन की है, जो आपको कहां पे देखने को मिलता है भाई, that is Akhnoor में, ओके, याद रखना है ये आपने। ये कहां आपको देखने को मिलेगा भाई, अखनूर में देखने को ये आपको मिलता है, ठीक है। और ये एक डिस्प्यूटेड पार्ट था जम्मू का, जब 1976-77 में इसको एग्जीक्यूट किया गया, देखा गया, इसमें खंगाला गया इसको, तो वहां पे आपको जो हड़प्पन साइट की जार्स थी, डिशेस थी, टेराकोटा बैंगल्स देखने को मिली थी, बोन मैरो हेड्स देखने को मिली, तो ये सभी चीजें आपको मांडा विलेज में देखने को मिला था, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो आपको देखने को मिलता है भाई, that is Martand sun temple, okay, Martand sun temple, ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि भाई ये दो तीन बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। मार्तंड सन टेम्पल आपका जो, जिसको आप लोग सन यानी कि सूर्य, ठीक है, ये आपका अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। यहाँ पे आपको जो टेम्पल तोड़े गए थे उसकी निशानियां मिली थी, पिलर्स देखने को मिले थे, स्टोन की वॉल्स देखने को मिलते थे जो आपकी डेकोरेट की जाते थे जो मंदिर की होते हैं, ठीक है। ये दो हो गई आपकी archaeological sites. Third important one जो आपको याद रखनी है भाई वो है आपकी Rimchi temple. Okay, Rimchi temple, Rimchi temple जो है ये मैक्सिमम तो सभी को पता होगा, बट जो भी उधमपुर वाले क्लासेस देख रहे हैं भाई आप लोग थम थम्स अप दिखा देना मुझे कमेंट सेक्शन में, तो उनको तो ये अच्छे से पता होगा क्योंकि भाई जो उधमपुर के जितने भी स्कूल्स हैं, ठीक है, तो वो वन डे पिकनिक जो करते हैं ना छोटे बच्चों का, तो वो रिमची मानसर लेके जाते हैं, रिमची वाले टेम्पल जो है वो जाके दिखाते हैं ये। तो ये एक कॉम्प्लेक्स है जहां पे आपको सात टेम्पल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, क्या सात टेम्पल्स यहाँ पे आपको रिमची में देखने को मिलते हैं। ये स्मॉल श्राइन है जो आपके पत्थरों से, ठीक है, पत्थरों से छोटे छोटे रिजेम्बलेंस की गई है, हट्स बने हुए हैं वहां पे क्रिमची टेम्पल कॉम्प्लेक्स में। क्लियर है, याद रखना है। नेक्स्ट फोर्थ आर्कियोलॉजिकल साइट्स जो आपको याद रखनी है वो है आपका that is Manwal temple. Okay, which one, that is Manwal temple. Clear, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखना है आपने, मनवाल टेम्पल, ये भी आपको उधमपुर डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलता है, ठीक है। Fifth and fifth last one and important one that is Akhnoor. Okay, Akhnoor fort. Okay भाई, क्लियर है, कौन सा अखनूर फोर्ट आपको देखने को मिलता है भाई, जो आपको चेनाब रिवर के बैंक पे देखने को मिलता है। वहां पे आपको red grey Harappan site civilization की अर्थ अर्दन वेयर्स देखने को मिलती थी, पॉटरी देखने को मिली थी, ठीक है। कुशन एरा की टाइम की जो आपको ऑब्जेक्ट्स वहां पे देखने को मिली थी, किस कहां पे, अखनूर फोर्ट में। क्लियर है, ये आपने याद रखना है। हमारे जो आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं जम्मू की, वहां पे हमें एंशियंट फोर्ट्स देखने को मिलते हैं, टेम्पल्स देखने को मिलते हैं, स्पेशली जो उधमपुर है, ठीक है, जो हमारी उधमपुर डिस्ट्रिक्ट है, जम्मू के नियरेस्ट ही पड़ती है वो वो उसमें हमें ज्यादा से ज्यादा एंशियंट रिमेन्स और जो टेम्पल्स टूटे फूटे गए थे वो यहां हमें उधमपुर में देखने को मिलते हैं। क्लियर है, यहां तक का समझ आई भाई? ठीक है, कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। सोर्सेस ऑफ जम्मू क्लियर। अब आ जाते हैं भाई हमारा जम्मू की सोर्सेस तो हमने देख ली, ओरिजिन कैसे हुआ जम्मू का, ठीक है। तो ये एक छोटी सी एक प्यारी सी स्टोरी है भाई। यहां पे होता क्या है कि एक राजा था, कौन राजा था भाई? राजा जाम्बू लोचन। कौन? राजा जाम्बू लोचन। वो जंगल में हंटिंग के लिए जा रहा था, ठीक है, क्या कर रहा था? हंटिंग के लिए जा रहा था। तो वहां पे उसने क्या देखा, जैसे ही वो तवी रिवर क्रॉस कर रहा था, उसने वहां देखा एक शेर और एक बकरी दोनों एक जगह से ही पानी पी रहे हैं। तो वो चीज देख के उसको आश्चर्य में पड़ गया, वो यार ये क्या बात हुई, शेर और बकरी दोनों एक साथ पानी पी रहे हैं, ठीक है। तो उसको लगा यार ये तो भाई साहब जगह तो बड़ी प्यारी है, जगह तो बहुत अच्छी है, यहाँ पे तो भाई जो जंगली जानवर हैं वो भी एक साथ पानी पी रहे हैं। तो वो इस टाइम पे उसको क्या हुआ, पीस एंड ट्रंक्विलिटी उस एरिया की दर्शाई उसको, उसको लगा हाँ यार यहाँ पे तो मुझे एक सिटी शहर बसाना चाहिए। तो उन्होंने उस टाइम पे इस जगह का नाम रख दिया जम्बू नगर। क्या नाम रख दिया भाई? जम्बू नगर। उसके बाद ही जम्बू नगर का नाम हम लोगों ने चेंज करके एज अ जम्मू कर दिया। क्लियर है, याद रहेगा। अब ये तो थी ओरिजिन की बात। उसके बाद हम अगर एंशिएंट की बात करें, एंशिएंट से भी पहले प्री हिस्ट्री एज अगर की बात करें हम जम्मू की, तो जम्मू जो है वो हमारी स्टोन टूल्स से दर्शाया जाता था। स्टोन टूल्स यहाँ पे काफी ज्यादा देखने को मिले थे, काफी ज्यादा पार्ट्स कौन से जम्मू के। और ये जो आपका प्री हिस्टोरिक पीरियड में पेलियोलिथिक एरा में पाया गया था हमारा जम्मू, कौन सा पेलियोलिथिक एरा में आपका ये देखा गया था, ठीक है। और यहाँ पे स्टोन के टूल्स देखने को मिले थे जो आपके मैक्सिमम, ठीक है, कहाँ पे रिवर बैंक्स वाले साइड में जो लोग बसे थे वहां पे ये चीजें देखने को मिली थी। नेक्स्ट हमारे पास स्टोन एक्सेस देखने को मिली थी, वो हमें मिली थी झेड़ी एरिया में। झेड़ी एरिया जो कहाँ का है भाई? अखनूर का। जम्मू से अप्रॉक्स 25 से 28 किलोमीटर दूर आपको देखने को मिलेगा झेड़ी, जहां पे आपका झेड़ी मेला भी देखने को आपको मिलेगा भाई। क्लियर है, यहां तक समझ आई ओरिजिन हुआ कैसे जम्मू का, किस एरा का था हमारा प्री हिस्ट्री में, बाद में जम्मू का नाम कैसे पड़ा, राजा जम्बू लोचन जी ने कैसे तवी क्रॉस करते हुए हंटिंग के लिए जा रहे थे, शेर और बकरी को देखा तो उनको लगा भाई साहब यहाँ जानवर इतने प्यार से रह रहे हैं, यहाँ तो मुझे एक शहर बसाना चाहिए। तो उन्होंने एक टाउन सेटअप करा जिसका नाम रखा जम्बू नगर, तो उसका नाम ही चेंज करके हम लोगों ने बाद में जम्मू कहा, ठीक है। अब आते हैं भाई प्रोमिनेंट रूलर्स ऑफ जम्मू, ठीक है। पहले मैंने आपको क्या बोला था, एंशिएंट हिस्ट्री की बात करेंगे भाई। क्लियर है, किसकी बात करेंगे भाई? यस, एंशिएंट हिस्ट्री की बात करेंगे। तो एंशिएंट हिस्ट्री की बात करते हैं भाई। एंशिएंट हिस्ट्री में पहली डायनेस्टी मैंने आपको क्या बोला था भाई, that is Agnigir. Okay, Agnigir dynasty हमें देखने को मिलती है पहली। तो अग्निगिर में ही आपको first of all important one, जो अग्निगिर के आ, पहले रूलर थे जिन्होंने यहाँ पे इनको स्टार्ट करा, वो कौन से भाई? राजा दर्शनी, ठीक है। राजा दर्शनी, उनको अग्निगिर के किंग भी कहा जाता था। वो बेटे थे सुदर्शना के। किसके? सुदर्शना के बेटे थे, याद रखना है, सुदर्शना के बेटे, जिनको माना जाता था 21वें डिसेंडेंट किसके? राम जी के, ठीक है, राम जी के 21वें डिसेंडेंट माने जाते थे ये। क्लियर है। उसके बाद हमारे पास यहां पे आपको नेक्स्ट डिसेंडेंट देखने को मिलते हैं कौन भाई? एल्डर सन, दैट इज कौन? बाहुलोचन, ठीक है भाई। किसके? वायु श्रवा के एल्डर सन आपको देखने को मिलते हैं यहाँ पे कौन? That is Bahu Lochan, important one. उनसे पहले एक दो और भी थे बट उन वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि एग्जाम में एग्जामिनर आपसे नहीं पूछता। इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है आपकी, राजदर्शनी जी ने एक सिटी एस्टेब्लिश करी थी, ठीक है, रावी के रिवर बैंक पे, जिसका नाम उस टाइम पे क्या रखा गया था भाई? यस, उस टाइम पे उन्होंने जो इसको रावी रिवर पे एक अंपायर सेटअप किया था, जो आज के present day पे हमें कठुआ देखने को मिलता है। किसने? That is Raja Darshini. Okay, Raja Darshini. उनके जो बेटे थे श्रवा, उनके बेटे जो आए एल्डर बेटे बाहुलोचन, ठीक है, बाहुलोचन जी आए जब यहाँ पे गद्दी पे, उन्होंने आ, क्या करा भाई, बाहू फोर्ट बनवाया। कहाँ पे? तावी रिवर के बैंक पे बाहुलोचन जी ने। क्लियर, याद रखना है। इन्होंने एक नई सिटी भी फाउंड करी, that is धारा नगरी। क्लियर है भाई, इसकी कैपिटल भी ट्रांसफर कर दी यहाँ पे इन्होंने। जब धारा नगरी को ट्रांसफर किया तो बनाया तो यहाँ पे इन्होंने कैपिटल रख दी अपने किंगडम की, ठीक है, किस कहाँ पे? धारा नगरी में। किसने? That is Bahu Lochan. Bahu fort भी इन्होंने यहाँ पे बनाया, ठीक है। और इंपॉर्टेंट चीज आपके पास यहाँ पे क्या हो जाएगा भाई, जो राजा बाहुलोचन जी थे इन्होंने अपना अंपायर एक्सटेंड करना चाहा था कहाँ पे? मदर देश। मदर देश कहाँ पे है भाई? That is Punjab, Sialkot वाला एरिया, वहां तक ये चाहते थे हमारा जो अंपायर है वो एक्सटेंड हो, बट वो नहीं कर पाए। जब वहां का जो राजा था सियालकोट का, वहां पे ये हार गए और इनको मार दिया गया। क्या हुआ? मार दिया गया, ठीक है। तो ये मदर देश तक नहीं जा पाए। नेक्स्ट आ जाते हैं हमारे पास जाम्बूलोचन। जाम्बूलोचन जी जो थी ये फाउंडर हैं आपके जम, जम्मू सिटी के। ये स्टार्टिंग में मैंने आपको पूरी स्टोरी बता दी है। अब ये एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल रूलर थे, ठीक है, पावरफुल रूलर थे कहाँ के? बाहूनगर के। कहाँ के? बाहूनगर के। याद रखना है आपने, जब बाहुलोचन जी की डेथ हो गई तो ये आए कंफ्लिक्ट में किसके साथ? सियालकोट के किंग के साथ, ठीक है, याद रखना है आपने, सियालकोट के किंग के साथ ये आए कॉन्फ्लिक्ट में, तो इन्होंने सियालकोट के किंग को मार दिया और वहां पे इन्होंने अपना क्या कर दिया, अपना दबदबा शुरू कर दिया और अपनी वहां पे अंपायर खड़ी कर दी, ठीक है। सियालकोट के किंग कौन थी उस टाइम, याद रखना है, चंद्रहस, चंद्रहस, ठीक है, क्लियर, चंद्रहस, ठीक है। तो इनके बाद हमारे पास आते हैं, देखने को मिलते हैं भाई पुरनकरण। ओके, याद रखना है कौन है, पुरनकरण। पुरनकरण आते हैं जो, वो यहाँ पे अपनी कैपिटल जो है बाहूनगर से शिफ्ट कर देते हैं जम्मू में। कौन? पुरनकरण। उनके बाद उनका बेटा आता है भाई शक्तिकरण। क्लियर, पुरनकरण इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे, जिस that's why यहाँ पे मेंशन नहीं किया था मैंने। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आपके पास देखने को मिलते हैं भाई, that is Shaktikaran, ठीक है, शक्तिकरण, राजा शक्तिकरण जो है ये आपके काफी नॉलेजेबल बंदे थे शक्तिकरण, और इन्होंने अपना जो अंपायर है वो पीर पंजाल रेंजेस तक एक्सटेंड कर दिया था, पीर पंजाल यानी कि बानियाल तक। किसने किया था वो? राजा शक्तिकरण, ठीक है। ये वेल वर्स थे अपने स्क्रिप्चर्स में और इन्होंने इंट्रोड्यूस भी किया था क्या भाई, डोगरी स्क्रिप्ट। क्लियर है, याद रखना है किसने की थी ये, that is Dogri script आपकी किसने की थी, शक्तिकरण। अब जो डोगरी स्क्रिप्ट है वो हमारी ड्राइव हुई थी आपकी शारदा स्क्रिप्ट से, ठीक है। डोगरी स्क्रिप्ट जो है आपकी, याद रखना है ये कहां से हुई थी भाई, शारदा स्क्रिप्ट से।
क्लियर है? शारदा स्क्रिप्ट से इसको ड्राइव करा गया था किसके द्वारा? शक्तिकरण जी के द्वारा। ठीक है भाई, उसके बाद ही आपकी जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट है वो आई थी। ब्राह्मी स्क्रिप्ट के अगर आप लोग बोलो इनोवेटिव या फिर इन्वेंटर कौन है तो वो आपके शक्तिकरण जी हैं। किसके? ब्राह्मी स्क्रिप्ट के। याद रखना है आपने, ब्राह्मी स्क्रिप्ट के इन्वेंटर या फिर इनोवेटर पूछा जाए आपसे तो वो कौन हो जाएंगे? शक्तिकरण। क्लियर है, याद रखिएगा शक्तिकरण। तो ये थे हमारी कौन सी भाई, that is Agnigir dynasty आपके एंशिएंट history की। इनके जो लास्ट रूलर थे आपको वो देखने को मिले थे शिव प्रकाश। ठीक है, शिव प्रकाश जी जो थे वो आपके लास्ट रूलर थे इस डायनेस्टी के। क्लियर है, एंशिएंट history में हमारे पास ये थी इंपॉर्टेंट डायनेस्टी और उसके रूलर्स। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो आपके पास यहाँ पे देखने को मिलती है डायनेस्टी वो है आपके पास कौन सी भाई, that is Dhar dynasty. कौन सी? That is Dhar dynasty. Suraj Dhar ji ने इसको एस्टेब्लिश करा। ठीक है, 55 इयर्स तक इन्होंने रूल रूल किया यहाँ पे। ठीक है, मुस्लिम सेंट जो थे यहाँ पीर रोशन शाह वली जी, वो अरब से यहाँ पे इन्होंने विजिट किया था जम्मू में इस डायनेस्टी में, धर डायनेस्टी के टाइम पे। क्लियर है भाई। और आ, यही है पीर रोशन शाह वली जी, जो आप गुम्मट में जाओगे जम्मू में तो उनकी श्राइन आपको गुम्मट में जाते ही देखने को मिलती है लेफ्ट साइड में, तो वो है पीर रोशन शाह वली जी की श्राइन यहाँ पे देखने को मिलती है। वो धर डायनेस्टी के पीरियड में आए थे। ठीक है, धर डायनेस्टी के लास्ट रूलर थे आपके पास बजर धर। कौन से? बजर धर। क्लियर, याद रखना है, बजर धर जी थे लास्ट रूलर। उनके बाद कोई स्ट्रॉन्ग डायनेस्टी नहीं आ पाई, तो यहां पे ancient history हमारी हो जाती है खत्म। Then हमारी आ जाती है कौन सी? मिडिवल history. ठीक है, मिडिवल history में क्या होता है, हमारी लास्ट डायनेस्टी हमने कौन सी पढ़ी? धर डायनेस्टी। धर डायनेस्टी में लास्ट रूलर कौन था? बजर धर। बजर धर के बाद हमारे पास आती है जो इंपॉर्टेंट मिडिवल टाइम पे history dynasty, that is Dev dynasty. ठीक है, वजर धर के सक्सेसर जो थे सूरज देव, वो यहां पे अब करते हैं क्या स्टार्ट? देव डायनेस्टी। क्लियर, किसको? देव डायनेस्टी को स्टार्ट करते हैं आपके आ, कौन? That is Suraj Dev. Clear है, याद रखना है आपने, सूरज देव जी यहां पे स्टार्ट कर देते हैं आपके आ, देव डायनेस्टी। अब देव डायनेस्टी में हमारे इंपॉर्टेंट रूलर्स जो जो हैं उनके बारे में देख लेते हैं। First one is that is Jasdev, जिन्होंने जसरोटा टाउन को फाउंड करा। क्लियर है, याद रखना है आपने, Jasrota town Jasdev ji. Important one, next important one is that is Brijdev. Brijdev कौन थे भाई साहब? ब्रिजदेव जी ने ही पृथ्वीराज चौहान के अगेंस्ट बैटल ऑफ टेरन लड़ा था। क्लियर, याद रखना है, बैटल ऑफ टेरन। क्लियर, किसके अगेंस्ट लड़ा था? पृथ्वीराज चौहान के अगेंस्ट लड़ा गया था। ये एलिंस्ट उस टाइम इन्होंने एली बन गए थे किसके? मोहम्मद गौरी के। क्लियर, मोहम्मद गौरी के एली बन गए थे और इन्होंने लड़ी थी पृथ्वीराज चौहान के against battle of Tarain. Clear है, याद रखना है ये बैटल ऑफ टेरन किसने लड़ी थी? ब्रिज देव। ठीक है, अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो यहां पे आपको एक चीज और याद रखनी है, that is Narsingh Dev.
ओके, नरसिंह देव, ये कौन है? नरसिंह देव जी हैं ब्रिज देव के बेटे। क्लियर है? ब्रिज देव के बेटे हैं नरसिंह देव। ये मैंने क्यों बोला याद रखना है आपने, इन्होंने पृथ्वीराज के भाई खांडा राव को मारा था। ठीक है, किसको? खांडा राव, खांडा राव को मारा था इन्होंने बैटल ऑफ टेरन में। किसने? नरसिंह देव जी ने। क्लियर है? और ब्रिज देव ने फाउंड करा था आपका बीजेपुर, जो प्रेजेंटली विजयपुर आपको देखने को मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रोमिनेंट रूलर, रूलर जो आपको देव डायनेस्टी के देखने को मिलेंगे, जोध देव। कौन से वाले? That is Jodh देव। अब जोध देव जो है ये कंटेम्प्रोरी थे किसके? फिरोज शाह तुगलक के, जो दिल्ली में थे। ठीक है, याद रखना है आपने, जोध देव ये एक कंटेम्प्रेरी थे फिरोज शाह तुगलक, जो दिल्ली में रूल कर रहे थे। ठीक है, अब जब आप, हम लोगों ने देवा डायनेस्टी पढ़ी थी कश्मीर में, तो उस टाइम पे हमने सहदेवा के बारे में पढ़ा था, जो वहां से भाग गए थे किश्तवाड़। क्लियर है? याद आया वहां पे कुछ? ठीक है, जब रिंचिन आया था, ठीक है, तो शाहमीर डायनेस्टी जहां से शुरू हो गई थी, तो यहां सहदेवा जो किश्तवाड़ भाग के चले गए थे, तो उस टाइम पे जोध देव जी ने उनको सस्टेन किया था वहां से और इनकी मदद की थी वैली में दोबारा रिटर्न करने में। क्लियर? जोध देव याद रखना है। अब one of the most prominent ruler of this dynasty is Mal Dev ji. ठीक है, राजा मल देव। क्लियर? क्यों मैंने ये क्यों बोला? क्योंकि भाई साहब ये इनके टाइम पे ही जम्मू को गोल्डन पीरियड कहा जाता था। ठीक है, इनके पीरियड में ही जम्मू को क्या मेंशन करा जाता था? गोल्डन पीरियड। ये देव डायनेस्टी के one of the most powerful king थे। आ, सिर्फ देव डायनेस्टी के ही नहीं, पूरे जम्मू के प्रोमिनेंट रूलर्स में से ये एक पावरफुल किंग माने जाते थे। ठीक है, तो ये इन्होंने काफी लोगों के लिए सोशल वेलफेयर और पब्लिक के लिए काफी ज्यादा अच्छा काम किया था। इन्होंने ही डोगरा राज की जो कैपिटल थी वो जम्मू में शिफ्ट कर दी थी। इन्होंने बिल्डिंग एक पुरानी मंडी में इरेक्ट करवाई थी जिसका नाम था मल मंडी। क्लियर है भाई साहब, जिसका क्या नाम था? मल मंडी। ये भी आपको याद रखना है मलदेव जी के रिगार्डिंग। ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज जो आपको याद रखनी है, इन्होंने फर्स्ट टाइम ये गद्दी पे बैठे थे और यहीं से गद्दी वाला ट्रेडिशन जो है वो डोगरा किंग्स में शुरू हो गया था। जो गद्दी वाला सिस्टम नहीं होता था कि हाँ ये गद्दी बिछ गई, यहाँ बैठेंगे राजे लोग, आगे जो लोग आते थे आ, इनके यहाँ पे आके अपनी सुनाते थे बातें बातें, तो गद्दी वाला सिस्टम मलदेव जी ने स्टार्ट किया था, ये भी आपको याद रखना है। तैमूर ने इन्वेड किया था जम्मू इनके टाइम पे, और डोगराज ने जो है वहां पे काफी ज्यादा टफ कंपटीशन दिया था इनको, तो इन्होंने ही रेजिस्ट किया था तैमूर के इन्वेजन को काफी स्ट्रांगली मलदेव जी के टाइम पे। क्लियर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रूलर, इनके बाद काफी सारे और आए थे, बट इंपॉर्टेंट आपके पास है जो अजेब देव। अजेब देव, अजेब देव जो थी ये काफी ग्रेट वॉरियर थे। क्या थे भाई ये? ग्रेट वॉरियर थे आपके अजेब देव। इनके फ्रेंड रिलेशनशिप्स थे कश्मीर के रूलर्स के साथ भी और इवन के गुजरात तक इन्होंने अपना किंगडम को एक्सटेंड करा था और इनके रिलेशंस भी काफी अच्छे खासे थे, ठीक है। तो इन्होंने कोडियन रिलेशनशिप्स बना रखे थे जैनुल आबिदीन ऑफ कश्मीर के साथ, ठीक है। और ये खोखर ट्रबल्स जो थी आपकी पुंछ रजौरी वाले, वहां से भी काफी सेफ थे क्योंकि रिलेशंस बड़े अच्छे इनके बने होते थे। तो that's why ये तभी मैंने बोला ग्रेट वॉरियर थे, ये दिमाग से काम लेते थे, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रूलर जो आपको देखने को मिलेंगे भाई, दैट इज ध्रुव देव। कौन से वाले? दैट इज ध्रुव देव, ठीक है भाई। अब ये क्यों इन्होंने ही शेल्टर दिया था जो एक सिख वॉरियर थे बंदा बहादुर जी, ठीक है, और इन्होंने ही उनकी मदद की थी मुगल्स के अगेंस्ट लड़ने में। क्लियर है, याद रखना है किस किसने की थी, ध्रुव देव जी की, किसकी, बंदा बहादुर जी को शेल्टर भी दिया था और इनकी ही इनकी मदद की थी अगेंस्ट मुगल्स, ठीक है, क्योंकि मुगल्स ने काफी अत्याचार करा था सिख बिरादरी के साथ उस टाइम पे, ठीक है भाई, याद रखना है। और इन्होंने ही जो मुगल्स का या वहां पे हो रहा था रूल शुरू हो रहा था, शासन शुरू हो रहा था जम्मू में, तो इन्होंने ही उनको खदेड़ के निकाल दिया था कि भाई तुम लोगों की जरूरत ना है, हम लोग अपना खुद देख लेंगे। तो इन्होंने ही मुबारक मंडी कॉम्प्लेक्स बनाया जो जम्मू में आपको देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये प्ले जो ये पैलेस है आपका मलदेव मंडी से न्यू कॉम्प्लेक्स में, मुबारक मंडी कॉम्प्लेक्स में इन्होंने शिफ्ट करवाया था, ये आपने याद रखनी है, जो आपको मलदेव ने बनवाई थी वो आपने याद रखनी है। नेक्स्ट आए थे आपके पास भाई Maharaja Ranjit Dev. Which one? That is Maharaja Ranjit Dev. अब इनको कंफ्यूज नहीं करना है महाराजा रंजीत सिंह से, ये बोथ आर डिफरेंट, ठीक है। ये देव डायनेस्टी के हैं, वो सिख रूल के हैं, तो ये दोनों में आपने कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है, क्लियर। चलो, महाराजा रंजीत देव जो है ये आपके ग्रेटेस्ट रूलर तो है ही हैं, साथ साथ में आपके ये ध्रुव देव के बाद नेक्स्ट इनका नंबर आ गया था, क्लियर। अब इन्होंने 22 हिल रीजन्स को कन्क्वर करा था, क्लियर है भाई, कितनी 22 प्रिंसिपैलिटीज को, प्रिंसिपैलिटीज जो जम्मू राज इन्होंने एस्टेब्लिश करा था, प्रिंसिपैलिटीज मतलब कि 22 हिल रीजन जो थे इन्होंने इनको कन्क्वायर करा था। इन्होंने अपना रूल जो है प्लेन्स में तो था ही था, रूल हिली एरियाज तक भी इन्होंने अपना बढ़ा दिया था। 22 हिली राजा जो थे छोटे मोटे उनको हरा के इन्होंने अपना शासन वहां तक बढ़ा दिया था, ठीक है, रंजीत देव जी ने। तो अब अगर हम लोग राज अगर हम लोग राजदर्शनी की बात करें, जो हमने बुक एक लिटरेसी सोर्स थी हमारी हिस्ट्री ऑफ जम्मू की, तो जो रंजीत देव थे इन्होंने लॉ एंड ऑर्डर को काफी अच्छे से इन्फोर्स करा था और यहाँ पे उस टाइम पे जम्मू को कहा जाता था दारुल अमन। दारुल अमन मतलब कि अबोर्ड ऑफ पीस। यहाँ पे शांति काफी अच्छे से बरकरार रखी गई थी, किसके द्वारा? महाराजा रंजीत देव के द्वारा। दारुल अमन याद रखना है ये अवार्ड आपने, that is abode of peace, ये आपको टर्म पूछी जाती है एग्जाम में, क्लियर है। अब रंजीत देव जी जो है इनको दो बार कैप्टिवेट किया गया था, एक बार मुगल्स के द्वारा, एक बार अफगान्स के द्वारा, ये चीज भी याद रखनी है, ठीक है। दोनों ही टाइम पे इनको छोड़ दिया गया था कुछ नेगोशिएशंस वगैरह करने के बाद इनके किंग के किंगडम के साथ, तो दोबारा से इनको रिस्टोर कर दिया जाता था, ठीक है। महाराजा रंजीत देव जी जो है वो एक ग्रेट सोशल रिफॉर्मर थे, उन्होंने बैन किया था आपका सती पे भी, ठीक है, सती जो थी, और उसके बाद फीमेल इन्फेंटिसाइड्स जो थी उस पे भी इन्होंने बैन लगाया हुआ था, ठीक है। तो ये आपके पास कौन थे भाई? That is महाराजा रंजीत जी, ठीक है, महाराजा रंजीत देव जी, क्लियर है, याद रखना है ये आपने, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज जो आपको याद रखना है भाई, that is Dogri poet, okay. ये एक एमिनेंट डोगरी पोइट थे जो इनके स्कॉलर एक थे पंडित देवदत्त, ठीक है, वो इनके कोर्ट में रहा करते थे पंडित देवदत्त, उन्होंने ही ट्रांसलेट की थी वरुण प्रभा जो महाभारत की है वो हिंदी में, क्लियर है, याद रखना है। हिंदी में किसने ट्रांसलेट किया था वरुण प्रभा को महाभारत की जो थी वो पंडित देवदत्त, वो इनके कोर्ट में रहते थे, एक स्कॉलर थे, कौन? पंडित देवदत्त, क्लियर है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो रूलर आपको देखने को मिलते हैं that is Jeet Singh. Jeet Singh ये एक वीक रूलर थे, ये लास्ट रूलर आपको देखने को मिलते हैं किसके भाई, यहाँ पे आपको आ, देव डायनेस्टी के, ठीक है, जीत सिंह। और देव डायनेस्टी फाइनली खत्म हो गई थी इनके हाथों ही, देव जी के हाथों ही। ये लास्ट इंपॉर्टेंट रूलर थे आपके देव डायनेस्टी के। उसके बाद यहाँ पे महाराजा रंजीत सिंह जी आ गए थे और सिख रूल यहाँ पे स्टार्ट हो गया था भाई, क्लियर। सिख रूल की हम लोगों ने बात की ही थी लास्ट में, ठीक है, लास्ट सेशन में। अब 1808 से लेके 1846 तक हमारा किसका रूल रहता है भाई? सिख रूल का। 1808 में हमारे पास आते हैं सरदार हुकम सिंह। कौन आते हैं भाई? सरदार हुकम सिंह, जो एनेक्स करते हैं आपका, क्या करते हैं? एनेक्स करते हैं जम्मू रीजन को और बनाते हैं आपके लाहौर किंगडम का पार्ट हमारे जम्मू को, क्लियर है, याद रखना है। लाहौर किंगडम का पार्ट कौन बनाता है भाई? सरदार हुकम सिंह जी, क्लियर। सरदार हुकम सिंह चिम्मी इनको बोला जाता है, सरदार हुकम सिंह चिम्मी, क्लियर है। और ये जो जम्मू पार्ट था वो हमारा लाहौर किंगडम का हिस्सा बन गया था। महाराजा रंजीत सिंह के जो बेटे थे खड़क सिंह, ठीक है, कौन? खड़क सिंह, उनको जम्मू में, उन्होंने जम्मू को गवर्न कर लिया था 1812 में, क्लियर है, याद रखना है आपने, 1812 में गवर्न कर लिया था किसने? खड़क सिंह जी, प्रिंस खड़क सिंह, प्रिंस खड़क सिंह जो रंजीत सिंह के बेटे थे, जम्मू को एज जागीर उनको दे दिया गया था 1812 में, ठीक है। तो इसी इसी दौरान ही यहाँ पे स्मॉल रेबेलियन ग्रुप जो थे वो भी यहाँ पे आके सिख रूल को अटैक कर रहे थे। जैसे कि मैं आपको बताऊं कि मियां दीदो, ओके, मियां दीदो, ठीक है, तो मियां दीदो भी यहाँ पे आके इन पे अटैक कर रहे थे। बट इनके पास एक वो बोलते हैं ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट इनका एक चीफ आर्किटेक्ट था जिनको आप लोग बोलते हैं भाई का महाराजा रंजीत सिंह की मिलिट्री सर्विस का हेड था वो, that is Gulab Singh, clear है भाई, गुलाब सिंह, जिनको गुलाब सिंह डोगरा भी कहा जाता था। तो ये डिसेंडेंट थे किसके? रंजीत देव के। ऊपर हमने देखा था महाराजा रंजीत दे, देव, ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। तो रंजीत सिंह की आर्मी के इंपॉर्टेंट जो मिलिट्री हेड थे वो थे गुलाब सिंह। तो गुलाब सिंह जी ने मियां दीदो को काफी टफ कंपटीशन दिया और यहाँ से इनको खदेड़ निकाला कि भाई तुम्हारी यहाँ पे जरूरत ना है, मैं यहाँ इनके पास हूं तो तुम लोग यहाँ से चलिए। तो 1820 में, कब? 1820 में मियां दीदू को मार देते हैं कौन? गुलाब सिंह जी। क्लियर है, याद रखना है आपने। और Gulab Singh ji battle of Chhach Hazara भी जीते हैं। कौन सी? बैटल ऑफ छछ हजारा। क्लियर है, बैटल ऑफ छछ हजारा कौन जीते? That is Gulab Singh ji. Clear है, that is Gulab Singh ji, आपको ये याद रखना है। अब जैसे जैसे धीरे धीरे वक्त गुजरता जाता है तो अब क्या होता है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट यहां पे घटना क्या घटती है भाई, डेथ हो जाती है आपके महाराजा रंजीत सिंह की 1839 में। कब? 1839 में हो जाती है डेथ किसकी? रंजीत सिंह जी की। ओके, रंजीत सिंह जी की। अब जब हो जाती है रंजीत सिंह की डेथ तो उसके बाद हमारे यहां पे आपको क्या देखने को मिलता है भाई, एक ट्रीटी होती है, ट्रीटी ऑफ लाहौर, जहां पे होती है एंग्लो सिख वार। ठीक है, एंग्लो सिख वार, सिख को डिफीट कर देते हैं कौन? ब्रिटिशर्स। ठीक है, तो ट्रीटी होती है 1846 में महाराजा दिलीप सिंह के साथ, ट्रीटी ऑफ लाहौर, जिसमें क्या है, पूरा का पूरा सिख रूल जो है वो कंप्लीटली एंड हो जाता है, ब्रिटिशर्स के साथ चला जाता है इनका सारा का सारा राज। ठीक है भाई, तो ये आपने याद रखना है यहां तक। उसके बाद हमारे मेन जो इंपॉर्टेंट रूलर आते हैं वो कौन आते हैं भाई? हमारे गुलाब सिंह जी। गुलाब सिंह जी ब्रिटिशर्स के साथ करते हैं ट्रीटी ऑफ अमृतसर। कौन सी ट्रीटी ऑफ अमृतसर? 15 मार्च 1946 को, जो ये आ, हमारे जिसको सेल ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है, जो हम लोग अभी नेक्स्ट डोगरा रूल पढ़ेंगे तो वहां पे आपको ये सारी ट्रीटीज में करवाऊंगा। क्लियर? तो यहां इंपॉर्टेंट क्या रहता है कि जो हमारे पास रंजीत सिंह जी आए, इनकी हो जाती है डेथ। डेथ होने के बाद जो एंग्लो सिख वॉर होती है, वहां पे क्या होता है, हमारा जो ट्रीटी ऑफ लाहौर होती है, तो जहां पे सिख रूल पूरा का पूरा खत्म हो जाता है। कब? नाइनटीन एटीन फोर्टी सिक्स में। तो उसके बाद स्टेब्लिश होता है उनके पास क्या, डोगरा डायनेस्टी। गुलाब सिंह जी एमर्ज होते हैं एज अ स्ट्रॉन्ग लीडर, ठीक है, एंग्लो सिख वॉर के टाइम पे ही, ठीक है। तो जो जो आपके जम्मू रीजन को खरीद लेते हैं और उसके बाद ही इनका क्या होता है भाई, यहाँ पे डोगरा डायनेस्टी रूल जो है वो स्टार्ट होना शुरू हो जाता है। क्लियर है, ये आपने याद रखनी है। और important thing that is Gulab Singh ji को जो राजा टाइटल था वो किसने दिया था? जब इन्होंने मियां दीदो को मारा था 1820 में, मैंने आपको बताया ये मियां दीदो को मार दिया 1820 में, तो उस टाइम पे जब इन्होंने सिख एम्पायर को बचाया काफी सारे रिवॉल्ट्स जो हो रहे थे उसके अगेंस्ट, तो महाराजा रंजीत सिंह ने इनको एक टाइटल दिया राजा का। किसका? राजा का टाइटल दिया और जम्मू का राजा बना दिया गया। ठीक है, तो किंग ऑफ जम्मू कहा गया गुलाब सिंह जी को। क्लियर, किंग ऑफ जम्मू, तो राजा का टाइटल दिया इनको रंजीत सिंह जी ने। ठीक है, राजा गुलाब सिंह। क्लियर है, तो राजा गुलाब सिंह फिर जम्मू को ले लेते हैं। कैसे लेते हैं वो स्टोरी हम लोग अगले लेक्चर में आपको प्रॉपर तरीके से समझा दी जाएगी। यहां तक आपको समझ आया या नहीं? ठीक है।
मिलेंगे अब हम भाई साहब अगले लेक्चर में, जिसमें हम लोग डोगरा रूल को बिल्कुल बारीकी से समझेंगे, ताकि जो अभी तक हमने लेक्चर्स देखे हैं, ठीक है, वैसे ही स्टेप बाय स्टेप आपकी पूरी की पूरी हिस्ट्री कंप्लीट करवा देंगे नेक्स्ट लेक्चर में। उसके बाद हम लोग Jammu Kashmir की हिस्ट्री, जम्मू हिस्ट्री के एमसीक्यूज करेंगे एक क्लास। उसके बाद एक लेक्चर आपको कंबाइंड लाया जाएगा जिसमें हम लोग हंड्रेड एमसीक्यूज करवा दूंगा History of J and K complete, ठीक है। अगर चैनल पे नए हो तो भाई सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आई हो तो भाई लाइक कर देना, प्लस सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल पे कोई भी वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन टाइम से पहुंच जाए, ठीक है भाई। तो चलो आप लोग पढ़ते रहो, खुश रहो, आ, मिलते हैं अगली वीडियो में। God bless you, keep learning, keep sharing.